Android 10 का Reborn OS का एक अनदर अपडेट आया है जो के एक पोर्ट रोम है हमारे Redmi के Note 5 Pro डिवाइस के लिए जो के Android 10 को सपोर्ट करता है जहाँ पर आपको Mi Virtual के सारे features मिलते हैं और इस Reborn OS के तरफ से आपको काफे interesting customization भी देहनी को मिलता है जो कि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कितना कुछ customization, क्या bugs और कैसी performance मिल जाती है तक आप इस रोम को ट्राइ करना चाहते हो तो वीडियो को फूल एंड टक वाच करते रहे है ताकि मैं आपको complete detail दे सको इस रोम से regarding Hello everyone, I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो में आपको complete detail देने वाला हूँ इस Reborn के MIUI 12 Android 10 बेस्ट रोम के बारे में जहां पर आपको latest security patch जो की 2025 5 का है और build number जो है आपको 20.5.26 देहने को मिलता है जो की completely waste है सायो में EU के उपर लेकिन है modified किया गए Reborn की और से जहां पर आपको जो extended का kernel देहने को मिलता है और मैं यहां पर फिलाल फोर्ज विला वर्जन है जो यूज कर रहा हूँ जहां पर आपको MI MOVER देहने को मिल जाता है factory reset और backup and restore option दिखाई देता है यहां पर जितने भी कुस्टमाइशन ने सारे MIUI 12 के उपर build है तो वह सारे कुस्टमाइशन आपको मिल जाते हैं जो के Android 10 वाले MIUI 12 को मिला है जैसे कि आपको floating window जो कि fully support करता है कोई भी इसू देहने को नहीं मिलता है साथ-साथ अगर हम इसके अधिसर पर आते हैं तो आपको यहां पर देहने को मिल जाता है जो कि आप यहां पर यूज कर सकते हो तो इनमें आपको कोई भी इसू दिखाई नहीं देता है व आपको कुछ selected language का support यहां पर देहने को मिल जाता है तब अगर इनमें से कोई भी लेंग्विज के users हो तो आप यहां पर यहां पर यूज कर सकते हो तो इनका एक इसकी इंसरुट में आपको टेलिग्राम पर सेर कर दूँगा जहां पर चेक कर पाऊगे कि कि किनकी language को यह support क देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेलेगे इन पर क्लिक करके नोटिफिक्स को इनवल कर ले ताकि जब मैं वीडियो दूँ आपको जो नोटिफिशन मिल सके और आप उसे जो वाच करके बेनिफिट लेशने से के अंदर आपको face unlocking working देखने को मिलता है और fingerprint लेक यहां पर individual app का option की मिलता है क्योंकि यह Android 10 को support करता है वह एक छोड़ी सी bug देखने को मिलता है जो कि इनवी के नोट 5 प्रोगे हर एक फोट्रों के अंदर देखने को मिला है वे रेडिंग से regarding अगर आप यहां पर रेडिंग मूड को on करते हो तो यह काम करता है लेकिन off करने के बाद यह off नहीं होता है तो इसे fix करने के लिए आपको color के setting प्लाना होगा और यहां से fix करना हो और यहां से fix करने के बाद तब जाके आपका जो डेटिंग मूड disable होगा वहें पर control center के और देखनी को मिल आते हैं यहां पर extra customization जो की EU पर भी नजर आता है लेकिन यहां पर different type का animation देहनी को मिलता है और cut out colors वगरा जो कि आपको यह customization प्रवाइट किया गया है reward की और से अगर हम reward पर आते हैं तो यहां पर colors वगर आप change कर सकते हो कई सारे colors दिये गए हैं तो जो भी colors आपको पसंद आता है बस उसको पर tap करना है और थोड़ा सा wait करना है जैसे आप इसे tap करोगे इस तब पर चेंजिंग देहनी को मिलता है अपने QS panel के अंदर तो काफी अच्छे कासे आप कुस्टमाईशन देहनी को मिल जाता है वह पर आप जो भी color चाहते हो या जो आपका favorite color है वो आप यह आप यह उज़ कर सकते हो तो बहुत सारे colors यहां प कर सकते हो brightness slider का lens कितना होना चाहिए वो भी आप यहां पर maintain कर सकते हो लेकिन यहां पर चोटी सी कमी है कि यह by default फिर से फुल पर चला जाता है यहां पर अगर आप इससे off कर देते हो तो आपको यहां पर देहनी को मिल जाएगा इसका brightness slider हाइड जो कि यहां से आप enable or disable कर सकते हो महीं पर आपको status work का more technique को मिलता है यहां पर MIUI pro या iOS का है जो notification center को change कर सकते हो QS panel में row and column जो कि मैंने कुछ इस तरीके से maintain किया है तो आप यहां पर जो maintain है जो कर सकते हो आपको जो भी पसंद आता है कुछ उस तरीके से वहां पर आगे back you रहाते है तो theme का support जो कि हमारा ख यहां पर आते हैं तो काफी कम customization है उमीद करते कि और customization यहां पर increase होगा और काफी better से आपको response देशनी को मिलेगा rebound के और से वहीं पर आपको log script ने वही same options वगेरा जो provide किया गया है अगर यहां पर honor info के उपर आते हो यहां पर test की बात करते हैं कितना है यहां पर size limitation तो यहां यहां पर home screen पर आ जाते हैं तो आपको camera का new UI देखनी को मिल जाता है तो n by 10 के उपर आपको new UI देखनी को मिलता है यहां पर google lens भी provide किया गया और बाकि अदर features भी work करता है लेकिन portrait का यहां पर bug मिलता है तक आप portrait picture के लिक करना चाहते हो तो आपको जो gcam यूज करना होगा क पहले से आपको rooted नहीं मिलता है तो आपको manually root करना होगा लेकिन root करने के बाद भी आपका net safety बिल्कुली pass रहेगा तो आपको problem नहीं आएगा banking का app यूज करने में लेकिन अगर आपको no sim detection की problem आता है तो मैंने इसे fix करने को उपर dedicated video दिया है कि किस तरीके से आप no sim detection को fix कर सक सकते हो तो आप उसे वीडियो को watch कर लेना यहाँ पर कस्टमाजिशन काफी अच्छा है Android 10 का support भी मिल जाता है आपको net safety भी बिल्कुली pass है लेकिन यहाँ पर RAM मेंने मुझे थोए सा week लगा है और 82 score आप देख सकते हो 139059 का है जबकि इसके पहले मैंने आपको एक Chrome का provide किया आप देख सकते हो 4GB में से ओने हो 670MB free है जबकि मैंने थोड़े वो tab open कर रखे हैं तो यहाँ पर RAM मेंने मेंट इंप्रूफ करने की ज़रूरत है उमीद करते हैं जो next update आएगा उसमें इसका RAM मेंने मेंने काफिया तक improved हो जाएगा और इसका calendar app है यह भी आपको force close देता है तो यह भी दिकत मिल जाता है यहाँ पर कुल 2-3 बग आपको देखने को मिलता है by default portrait का calendar का RAM मेंने का तकर आप तीन चार्च इनोर कर सकते हो ता आप इस लोग को try कर सकते हो क्योंकि सब कुछ काफी अच्छा कासा देखने को मिलता है और बिलकुल नए से customization आपको दिखाई जेते हैं जो कि रिवोन के और से हैं बट जरूरा थे इसके fix होने के और next update का तो वीडियो पसंद आयो तो एक थमसब जरूर दे और next update का वेडियो अगर आप करना चाहते हो तो चानल को सब्सक्राइब कर ले और एक जैसे नेक्ट अपडेट आएगा मैं आपको complete detail provide कर दू आपको